Brought to you by HowZat. Make your teams now on HowZat. Co-sponsored by Vimal Elaichi. Powered by Rigi App. Download the Rigi app now.
Hello and welcome to Sports Yaari. Story of the match की बात करेंगे। मुकाबला था लखनऊ सुपर जायंट्स और गुजरात टाइटंस का। यहाँ एबी, Baby AB और Tendulkar कनेक्शन के बारे में हम आपसे बात करेंगे। सबसे पहले Baby AB आपने सुन लिया तो फिगर आउट कर लिया होगा कि भाई बीते मुकाबले में जो आखिरी मुकाबला हुआ है आईपीएल में, ayush Badoni यानी कि एबी को लखनऊ का Baby AB बता दिया है KL rahul ने। भाई उन्होंने पारी ही इतनी जबरदस्त खेली थी, उनतीस पर चार लखनऊ का स्कोर था, वहां पर ayush Badoni आते हैं, पहला पहला मुकाबला एक अनकैप्ड खिलाड़ी और अर्धशतक जड़ देते हैं, उसमें तीन छक्के लगाते हैं और वो छक्के आते हैं लॉकी फर्ग्यूसन के अगेंस्ट, राशिद खान के against. Top class bowling attack face कर रहे होते हैं जिसमें कि मोहम्मद शमी एक बहुत तगड़ा ओपनिंग स्पेल डालते हैं। अच्छा, अब इनका कनेक्शन जो है Baby AB तो आपको साफ हो गया होगा कि भाई इनको कह दिया KL rahul ने। अब Tendulkar कनेक्शन क्या है, तो ayush Badoni जो है बीते चार सालों में थोड़े से गायब हो गए थे, लेकिन अब मैं आपको ले चलूंगा दो हज़ार अठारह में। दो हज़ार अठारह में ये भारत की अंडर नाइनटीन टीम का हिस्सा थे और एशिया कप जब भारतीय टीम जीती उसमें बड़ी अहम इनकी भूमिका थी। फाइनल में तेज तर्रार अर्धशतक लगाया था, कप्तान प्रभसिमरन सिंह के साथ आखिर में बड़ी ही तेज शतकीय साझेदारी निभाई थी जिसमें पांच छक्के भी लगाए थे against Sri Lanka in Bangladesh. Asia cup पर भारत का कब्जा हुआ था और इनकी परफॉर्मेंस की एज फिनिशर सबने तारीफ भी करी थी, सबने बात भी करी थी। इससे पहले अगर जाएं थोड़ा सा तो जब श्रीलंका गई थी भारत की अंडर नाइनटीन टीम, वहां पर अर्जुन Tendulkar भी गए थे और उस वक्त पर आप सभी को याद होगा एक स्टोरी बहुत ज्यादा वायरल हुई थी कि कैसे सचिन Tendulkar ने यशस्वी जायसवाल को, जो कि उसी सेम स्क्वाड का हिस्सा थे, एक बल्ला दिया था और उस बल्ले को उन्होंने यशस्वी जायसवाल को दिया था अर्जुन Tendulkar को, क्योंकि वो जानते थे और उनके घर पर आए थे। तो उसी टीम का हिस्सा थे ayush Badoni भी और वहां पर जब उन्होंने यूथ टेस्ट में debut किया तो उस debut में नंबर सात पर खेलते हुए आयुष ने एक सौ 185 नॉट आउट किए थे, यानी कि सेंचुरी से जबरदस्त शुरुआत करी थी। फिर उसके बाद बायलैटरल सीरीज थी, उसमें भी ठीक परफॉर्मेंस थी और आयुष का जलवा अभी आपने सिर्फ बल्ले से देखा है। आयुष जो है हैंडी ऑफ स्पिनर भी हैं और बड़े ही इकोनॉमिकल रहे थे। फिर जब एशिया कप में गए तो वहां पर भी उनकी परफॉर्मेंसेस जो थी नोटेबल रही थी, जिसमें मैंने आपको बताया कि भाई एक तो फाइनल में आया हुआ पचास, एक हाफ सेंचुरी जो है उन्होंने उससे पहले भी करी थी और गेंद से लगातार इकोनॉमिकल वो प्रदर्शन कर ही रहे थे। दिल्ली से हैं, दिल्ली क्रिकेट में Sonnet cricket club Delhi cricket के लिए नहीं बल्कि इंडियन क्रिकेट के लिए एक नर्सरी है जिन्होंने बहुत ज़्यादा जो है क्रिकेटर्स प्रोड्यूस करे हैं। तारक सिन्हा सर अनफॉर्चुनेटली अब इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उन्हीं के जो है सोनेट क्रिकेट क्लब और उन्हीं के सारे स्टूडेंट्स जिन्होंने अपना नाम जो है न सिर्फ दिल्ली में, न सिर्फ इंडिया में बल्कि दुनिया में किया हुआ है। ऋषभ पंत उसका जो है एक लेटेस्ट अगर आप मेंबर कहें उस क्लब का, जिन्होंने जो है इंटरनेशनल क्लब में अपनी एक पहचान बनाई है, तो वो हैं। तो आयुष से भी उम्मीदें अब ज़्यादा हैं, बढ़ गई हैं और उनके पास वक्त है कि बीता जो चार साल रहा है जहां पर उनको उतनी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिली, उसके लिए कैश इन करना है। अच्छा ये लगा कि गौतम गंभीर ने उन पर भरोसा जताया और इसीलिए हम लगातार कह रहे थे कि भाई गौतम गंभीर को दिल्ली क्रिकेट की समझ है, कहां पर प्लेयर्स क्या कर रहे हैं, चाहे वो एज ग्रुप क्रिकेट हो, वो बारीकी से जो है देखते रहते हैं। विजय दहिया भी वहां पर मौजूद हैं, उन्होंने कॉन्फिडेंस भी दिया, बताया भी कि भाई आपको मौका मिल रहा है और आप घबराना नहीं है, आपने आपको चांसेस आगे भी मिलेंगे। आयुष ने इन बीते कुछ समय में जो है दिल्ली से सिर्फ टी ट्वेंटी के कुछ मुकाबले खेले हुए थे, उसमें भी उनको बल्ले से सिर्फ एक बार ही मौका मिला था और गेंद से उनका इस्तेमाल वैसे हुआ नहीं था। तो उम्मीद ये करते हैं कि आयुष इसी तरीके से जो है प्रदर्शन अपना जारी रखेंगे और लखनऊ के साथ साथ वो धीरे धीरे जो है हम बात करते हैं कि भाई कि वहां से जब ग्रेजुएट होने वाली बात होती है तो इंडिया तक भी आने की जो है अपनी जर्नी इसी तरीके से पूरी करेंगे। तो ये थी Baby AB Tendulkar और एबी ayush Badoni का जो कनेक्शन था, क्या कुछ था, और उस अंडर 19 जो टीम थी जिसका हिस्सा थे उसमें अनुज रावत, देवदत्त पडिक्कल, यशस्वी का हमने नाम लिया, प्रभ सिमरन का हमने नाम लिया, हर्ष त्यागी की बड़ी उस टाइम चर्चा थी, प्लेयर ऑफ द मैच थे वो फाइनल में। तो ये सारे खिलाड़ी थे जो थोड़ा सा शायद अभी आयुष से आगे निकल गए थे, लेकिन अब उनके पास मौका है कि जो उनका खोया वक्त है उस पर वो कैपिटलाइज करें और ज़बरदस्त परफॉर्मेंसेज अपनी कंटिन्यू रखें। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर भी आप कर सकते हैं और Sports Yaari को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe ज़रूर कर लें। HOWZAT का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है, आप जाएं, डाउनलोड करें और वहां ढेरों एक्साइटिंग कॉन्टेस्ट हैं, उनमें पार्टिसिपेट करें। साथ ही साथ Rigi में हमसे जुड़ सकते हैं आप, Rigi का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, डाउनलोड करें। Sports Yaari official ग्रुप है, वहां आएं, जुड़ें, वहां पर ढेर सारे जो है exclusive contents plus behind the scenes क्या चल रहा है इसकी सारी अपडेट आपको मिलती रहती है। तो फिलहाल इजाजत लेते हैं आपसे, जय हिंद, जय भारत।
Brought to you by HOWZAT. Make your teams now on HOWZAT. Co-sponsored by Vimal Elaichi. Powered by Rigi App. Download the Rigi app now.